शेर और बांक जिसे खतरनाग जानवर जो जंगल में अगर हमारे सामने आ जाये तो हमारे सांसे वही थम जाएगी लेकिन ये ही खुंकार जानवर सरकस में एक बेगी बिल्ली के तरह नजर आते हैं जो रिंग मास्टर के इशारों पर नासते हैं जंगल में इन जानवरों का इलाका होता है और ये अपने इलाके में किसी का भी गुसना पसंद नहीं करते हैं ये अपने इलाके की राजा होते हैं लेकिन सरकस में इन्हें बच्पन में ही लाया जाता है और रिंग मास्टर उन्हें ये ऐसास दिलाता है कि ये उसका इलागा है और वही उनका राजा है रेनी के वक्त उन्हें कई दिनों तक ढूका रखा जाता है और पिटाय भी की जाती है लेकिन ज़रा सोचिए जंगल में हमेशा अकेले रहना पसंद करने वाले ये जानवर जो आँक से डरते हैं, भूका रहने और पिताई की डर से, ये सब करने को मजबूर हो जाते हैं जंगल में आजादी से रहने वाले इन जानवरों को जब एक जगा बंद करके रख दिया जाता है तो उनकी मासिक सिती का हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते हम लोगे ने जो लॉक्डाउन के वक्त महसूस किया आज हम उसे आजाद हैं लेकिन सरकस में इनका लॉक्डाउन इनके आखरी सांस तक चलता है